Hello guys, welcome to Special Education. नमस्कार दोस्तों, स्वागत करता हूं आप सबका आपके अपने यूट्यूब चैनल में जिसका नाम है Special Education. सो दोस्तों, जैसा कि आप लोग अपनी मोबाइल स्क्रीन पर देख सकते हो, आज की इस वीडियो में मैं आपके लिए एक और इंपॉर्टेंट इन्फॉर्मेशन लेके आया हूँ। Fireman की जो हमारी सीरीज चली थी जिसमें कि दो पार्ट्स कंप्लीट हो चुके हैं, तो आज का ये है पार्ट नंबर थ्री और ये हिंदी एंड इंग्लिश दोनों में है, ठीक है। तो बहुत सारे कैंडिडेट्स कमेंट कर रहे थे बार बार कि सर हिंदी एंड इंग्लिश दोनों में लेकर आओ, तो आज मैं आपके लिए जो पार्ट नंबर थ्री है इसमें हिंदी और इंग्लिश दोनों लैंग्वेज में ये वाला लेकर आया हूँ, ठीक है। सो वीडियो को एंड तक पूरा जरूर देखना, और अगर आप लोग चैनल पर पहली बार विजिट कर रहे हो and if you have not subscribe this channel then please do subscribe the channel, also press the bell icon so you can get all the latest update from our channel. And अगर आप लोग Fireman के और Clerk की पोस्ट के लिए आप लोगों ने मॉक टेस्ट नहीं डाउनलोड किए तो जाकर डाउनलोड कर सकते हो, लिंक आप लोग को नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिया हुआ है। सो चलिए स्टार्ट करते हैं, मूव करते हैं हमारे फर्स्ट क्वेश्चन की तरफ। सो दोस्तों, वीडियो स्टार्ट करने से पहले एक छोटी सी इन्फॉर्मेशन और शेयर करना चाहूँगा। Fireman का जो मैंने सेकंड पार्ट अपलोड किया था उसमें एक्चुअली दो क्वेश्चन मैंने गलत बता दिए थे, तो उस वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मैं मेंशन कर दूंगा और फर्स्ट कमेंट बॉक्स में भी मेंशन कर दूंगा कौन से दो क्वेश्चन थे जो मैंने गलत बता दिए, ठीक है। तो ये है पार्ट नंबर थ्री, और इसमें भी अगर आपको लगे कि कोई क्वेश्चन मैंने गलत बता दिया तो कमेंट कर देना, मैं उसको करेक्ट कर दूंगा। एंड uh, इसकी PDF भी आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स के नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक मिल जाएगा, वहाँ से आप लोग इसकी PDF भी डाउनलोड कर सकते हो। तो फर्स्ट क्वेश्चन आप लोग के सामने है, inside a building fire extinguisher must be placed within the dash distance of each other. मतलब भवन के अंदर अग्निशामक यंत्र एक दूसरे से कितनी दूरी पर रखे जाने चाहिए। ऑप्शंस आपके सामने है, आप लोग को इसका राइट आंसर बताना है। एंड वीडियो एंड होने के बाद दोस्तों आप लोग मुझे अपना स्कोर भी बताना, आपका क्या स्कोर रहा है, ताकि आपको पता लग जाए कि आपकी जो तैयारी चल रही है वो किस लेवल की चल रही है। सो दोस्तों, इस क्वेश्चन का जो आंसर होगा वो आपका option number B seventy five feet, option number B is your right answer. अगला क्वेश्चन आप लोग के सामने है, how often should fire extinguisher be checked. अग्निशामक यंत्रों को कितनी बार जांच की जानी चाहिए? हर साल, सॉरी हर महीने, हर साल, छः महीने में एक बार या कभी भी नहीं। तो इसका जो राइट आंसर है वो ऑप्शन नंबर ए मंथली। अगला क्वेश्चन आपके सामने, a powder extinguisher can be use to can be use on which type of fire. किस प्रकार की आग पर पाउडर एक्सटिंग्विशर का उपयोग किया जाता है? तो ये क्लास ए की आग पर, क्लास बी की आग पर या फिर क्लास सी की आग पर। सो, इसका जो राइट आंसर है वो है option number D, all of the above, class A, B and C, इन तीनों की आग पर। और क्लास ए में सॉलिड मटेरियल्स आते हैं लाइक वुड हो गया, पेपर हो गया, टेक्सटाइल हो गया। क्लास बी में लिक्विड मटेरियल्स आते हैं लाइक पेट्रोल हो गया, डीजल हो गया, ऑयल हो गया।
अगला क्वेश्चन आपके सामने है, what should do you what should you do when your cloth catches fire. जब आपके कपड़ों पर आग, मान लो कि किसी कैंडिडेट, किसी भी पर्सन के कपड़ों पर आग लगती है तो सबसे पहले उसको क्या करना चाहिए? जब आपके कपड़ों में आग लग जाए तो आपको क्या करना चाहिए? तो इसका जो राइट आंसर होगा वो होगा option number A, stop where you are. सबसे पहले तो आग लगती है तो आपको वहीं रुक जाना है। Then drop to the floor, तो आपको फ्लोर पर लेट जाना है। Roll against the floor, so और फ्लोर पर आपको रोल करना है, घूमना है, मतलब रुड़कना है। And cool off with water with the after the fire is out. और आग के बुझने के बाद जैसे ही आप ज़मीन पर रोल करोगे तो आग बुझ जाएगी और आग के बुझने के बाद पानी डालना है, ठीक है, पानी डाल के ठंडा करना है। So option number A is your right answer. अगला क्वेश्चन दोस्तों आप लोगों के सामने है, in the event of an uncontrolled fire in your vicinity your fire course of action should be to. आपके आसपास के क्षेत्र में एक अनियंत्रित आग की स्थिति में आपकी अग्नि कार्रवाई का तरीका क्या होना चाहिए? ऑप्शंस आपके सामने है एंड इसका दोस्तों जो राइट आंसर है वो है option number A, activate the alarm. मतलब आपके आसपास के क्षेत्र में जैसी आग लगती है तो सबसे पहले आपको अलार्म को एक्टिवेट करना चाहिए। So option number A is your right answer. अगला क्वेश्चन आपके सामने है, where should be placed fire alarm. Fire alarm कहाँ पर लगाना चाहिए? जो फायर अलार्म होते हैं आप लोग को पता ही होगा, सिंपल सा क्वेश्चन है। आप लोगों ने ऑफिस में या जहाँ एग्ज़ाम देने जाते हो I N digital वगैरह में, वहाँ पे फायर अलार्म्स वगैरह लगे होते हैं, तो कहाँ पर लगे होते हैं? तो इसका दोस्तों जो राइट आंसर है वो है option number D, on the roof. छत पर आप लोग के फायर अलार्म लगे होते हैं। अगला क्वेश्चन आप लोग के सामने है, which of the following fire extinguisher is use to put out a class A fire. निम्न में से निम्न में से किस अग्निशामक का उपयोग कक्षा ए की आग बुझाने के लिए किया जाता है? C O two, carbon dioxide, water, multipurpose dry chemical या फिर ऑप्शन नंबर डी। तो इसका जो राइट आंसर होगा वो होगा option number D, both water and multipurpose dry chemical. Option number D is your right answer. अगला क्वेश्चन आपके सामने, ये आपका आठवां eight number question, which of the following fire extinguisher is use to put out fire caused by flammable liquids. निम्नलिखित में से किस अग्निशामक का प्रयोग ज्वलनशील द्रवों से होने वाली आग को बुझाने के लिए किया जाता है? ऑप्शंस आपके सामने है और इसका जो राइट आंसर होगा वो होगा class B, carbon dioxide fire extinguisher. Option number B is your right answer. अगला क्वेश्चन आपके सामने है, where should you aim a fire extinguisher nozzle when putting out a fire. आग बुझाते समय आग बुझाने वाले नोजल का लक्ष्य कहाँ रखना चाहिए? मतलब आग लगी और फायर एक्सटिंग्विशर से आप लोग आग बुझा रहे हो तो उसका जो नोज़ल होता है वो कहाँ से स्टार्ट करना चाहिए आपको आग बुझाने के लिए? टॉप से, बेस से, सेंटर से या away from the fire. So इसका जो राइट आंसर है वो option number B, at the base of the fire. Fire के बेस से जहाँ से जहाँ पर आग जहाँ से आग लगनी स्टार्ट हुई है, मतलब जो बेस है फायर का जहाँ से आग लगी है वहाँ पर।
अगला क्वेश्चन आपके सामने है, what should be use to put out electrical fire, बिजली की आग को बुझाने के लिए क्या प्रयोग किया जाना चाहिए? So C T C carbon tetrachloride, मैं ऑलरेडी ये आपको काफ़ी टाइम पर बता चुका हूँ। अगला क्वेश्चन आपके सामने है, what should be use to put out soda acid fire, soda acid fire को बुझाने के लिए क्या यूज़ किया जाना चाहिए? सो, दोस्तों इसका जो राइट आंसर है वो है water, option number A is your right answer. ठीक है, अगला क्वेश्चन आपके सामने है, what should be use to put out oil fire, तेल की आग बुझाने या तेल से लगी आग को बुझाने के लिए क्या प्रयोग किया जाता है? सो, इसका जो राइट आंसर है वो है option number A foam fire. अगला क्वेश्चन आपके सामने है, dry fire extinguisher are use for, शुष्क अग्निशामक का उपयोग किसके लिए किया जाता है? तो शुष्क अग्निशामक का प्रयोग इलेक्ट्रिकल फायर के लिए किया जाता है। Option number A, again option number A is your right answer. अगला क्वेश्चन आपके सामने है, what type of fire extinguisher is, जो फायर अग्निशामक होते हैं वो कितने प्रकार के होते हैं, मतलब कौन से प्रकार के होते हैं? तो ये आपके आग बुझाने वाले होते हैं, fire dispenser, option number B. Gas dispenser नहीं होते। और ये जो आपको ऑप्शन नंबर सी दिया हुआ है इंसेंडरी, इसका मतलब होता है आग लगाने वाले, ये भी नहीं होते, ये भी नहीं होते, आग बुझाने वाले होते हैं। सो इसका राइट आंसर है ऑप्शन नंबर बी। ये हिंदी में लैंग्वेज चेंज कर, चेंज कर लेना। एक्चुअली इस क्वेश्चन का मतलब है जो फायर एक्सटिंग्विशर होते हैं वो कौन से टाइप के होते हैं, ठीक है, किस लिए यूज़ होते हैं, तो आग बुझाने के लिए होते हैं। So option number B is your right answer. अगला क्वेश्चन आप लोगों के सामने है, carbon dioxide extinguisher are design for which types of fuel, carbon dioxide बुझाने वाले किस प्रकार के ईंधन के लिए डिज़ाइन किए गए हैं? ऑप्शंस आपके सामने हैं और इसका जो राइट आंसर है वो है class A, B and C. Option number B is your right answer. ठीक है, तो ये था आपका आज का कंप्लीट वीडियो और ये इसके आंसर्स दे रखे हैं, आप लोग PDF download कर सकते हो, लिंक आपको नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिया हुआ है। और Clerk एंड Fireman के Mock Test नहीं Download किए तो जाकर Download कर लेना, एंड पुरानी वीडियोस नहीं देखी तो वो भी एग्जाम से पहले आप लोग देख लेना। इसके अलावा जो हमारी हाँ, सीरीज़ चल रही है Mock Test की, अगर वो भी आप लोग नहीं देख रहे तो वो भी देख लेना। और इसके अलावा कोई डाउट्स वगैरह हो तो आप लोग कमेंट कर सकते हो। धन्यवाद दोस्तों, आज के लिए बस इतना ही।